उत्तर प्रदेश में भाजपा ने उन्नाव जिला पंचायत चुनाव में रेप के आरोप में उम्र कैद की सजा काट रहे पूर्व विधायक कुलदीप सिंह सेंगर की पत्नी संगीता सेंगर की उम्मीदवारी रद्द कर दी है। इसके बाद अब कुलदीप सिंह सेंगर की बेटी ऐश्वर्या सेंगर उनके पक्ष में सामने आई है। उन्होंने सोशल मीडिया पर भावुक वीडियो डालकर इस फैसले पर कई सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा कि आखिर उनकी माता और उनके परिवार की क्या गलती है जो उनका टिकट ग्राम पंचायत चुनाव में टिकट काट दिया गया है। ऐश्वर्या सेंगर ने कहा कि क्या उनके परिवार को हमेशा अन्याय सहना पड़ेगा। इस वीडियो में ऐश्वर्या ने कहा कि मेरा नाम क्या है इससे शायद अब फर्क ही नहीं पड़ता, लेकिन मेरा सरनेम सेंगर है। वहीं पिछले तीन साल से मेरे परिवार पर अन्याय पर अन्याय किया जा रहा है। मेरी मां संगीता सिंह सेंगर पिछले पंद्रह सालों से सक्रिय राजनीति का हिस्सा रही है और उन्नाव में जिला पंचायत सदस्य है। ऐश्वर्या ने बताया कि उनकी मां ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपना हर दायित्व निभाती आ रही हैं, जिसके चलते उन्हें सभी सदस्यों द्वारा जिला पंचायत अध्यक्ष भी चुना गया। आज एक महिला नेता की योग्यता, उनका अनुभव, उनकी मेहनत को ताक पर रख दिया गया है। उन्होंने कहा कि इस देश में महिलाओं के लिए आरक्षण तो तय कर दिया गया है, लेकिन जब वो चुनाव के लिए आगे आती हैं तो उनके पिता और पति कौन है ये क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है? क्या एक औरत की योग्यता किसी की बीवी या बहन होने से ही कम होती है? उसकी खुद की कोई पहचान नहीं है? उन्होंने कहा कि आपसे सिर्फ अपनी मां की गलती पूछना चाहती हूं, वो दागी कैसे हुई? क्या मुझे और मेरी मां को सम्मान से जीने का हक नहीं है? आज बोल रही हूं क्योंकि एक बार अन्याय को फिर से चुपचाप सुन लिया तो शायद जमीर जिंदा रहना नागवारा हो करे। आपको बता दें कि जेल की सजा काट रहे कुलदीप सिंह सेंगर की पत्नी संगीता सेंगर उन्नाव से भाजपा की उम्मीदवार बनाई गई थी। सेंगर की पत्नी को टिकट देने का मामला तूल पकड़ता और पीड़िता के परिवार की ओर से इसका विरोध करने के बाद पार्टी ने अपना निर्णय बदलते हुए संगीता का टिकट काट दिया है। बताया गया है कि उनकी जगह नए उम्मीदवार का नाम जल्द ही घोषित किया जाएगा। बता दें कि उन्नाव की अलग अलग विधानसभा सीटों से कुलदीप सिंह सेंगर चार बार विधायक रहा है। साल 2017 के विधानसभा चुनाव में भाजपा के टिकट पर विधायक रहे कुलदीप सिंह सेंगर को साल 2018 में उन्नाव दुष्कर्म मामले में गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद से भाजपा ने कुलदीप सिंह सेंगर को अगस्त 2019 में पार्टी से निकाल दिया था। वहीं कोर्ट ने सेंगर को दोषी करार देते हुए उसे उम्र कैद की सजा सुनाई है।
नमस्कार, मेरा नाम क्या है शायद इससे अब फर्क ही नहीं पड़ता, बट मेरा सरनेम सेंगर है। पिछले तीन साल से मेरे परिवार के साथ अन्याय पर अन्याय किया जा रहा है। मेरी माँ संगीता सिंह सेंगर पिछले पंद्रह वर्षों से उन्नाव में जिला पंचायत सदस्य हैं, सक्रिय राजनीति का हिस्सा रही हैं और ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपना हर दायित्व निभाती आ रही हैं। इसी कारण सभी सदस्यों के द्वारा उन्हें जिला पंचायत अध्यक्ष भी चुना गया। आज एक महिला नेता की योग्यता, उनका एक्सपीरियंस, उनकी मेहनत, हर चीज को ताक पर रख दिया गया। इस देश में हमने औरतों के लिए रिजर्वेशंस तो कर दिए गए हैं, बट जब वो चुनाव के लिए आगे आती हैं तो उनके पति, उनके पिता कौन है, ये क्यों इम्पोर्टेंट हो जाता है? क्या एक औरत की योग्यता किसी की बीवी, बहन या बेटी होने से कम हो जाती है? उसकी खुद की कोई पहचान नहीं। मैं आपसे बस मेरी माँ की गलती पूछना चाहती हूँ, वो दागी कैसे हुई? क्या मुझे और मेरी माँ को सम्मान से जीने का हक नहीं है? आज बोल रही हूँ क्योंकि एक बार अन्याय को चुपचाप फिर से सह लिया तो शायद ज़मीर जिंदा रहना ना गवारा करे।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।